हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक पर चर्चा करूँगी। जैसा कि हम जानते हैं, मध्ययुगीन यूरोपीय इतिहास की महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाओं में से एक CHARLEMAGNE का राज्याभिषेक रहा है। CHARLEMAGNE का राज्याभिषेक मध्यकालीन यूरोपीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम रहा है, जिसका यूरोपीय राजनीति के इतिहास में न सिर्फ तत्कालीन प्रभाव दिखा बल्कि इसके दूरगामी प्रभाव भी हमें देखने को मिलते हैं। विश्व के इतिहास में सर्वाधिक चर्चित घटनाक्रम में से एक पवित्र रोमन साम्राज्य की स्थापना के लिए हम CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक को सबसे महत्वपूर्ण कड़ी मान सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक के संदर्भ में विस्तृत रूप से चर्चा करूँगी, विशेषकर राज्याभिषेक के समय कौन सी परिस्थितियाँ विद्यमान रही थीं तथा राज्याभिषेक का क्या महत्व रहा था। CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक की परिस्थितियों के संदर्भ में यदि हम बात करें तो हम यह देखते हैं कि इतिहासकारों के द्वारा CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक के संदर्भ में या इस घटनाक्रम के पृष्ठभूमि में कई परिस्थितियों का वर्णन किया गया है, जिसे हम इस प्रकार से यहाँ पे इसकी चर्चा कर सकते हैं। फर्स्टली, यहाँ पे यदि हम CHARLEMAGNE के व्यक्तिगत गुणों के संदर्भ में बात करें, CHARLEMAGNE का जन्म 742 ईस्वी में हुआ था। इतिहासकारों में उसके जन्म स्थान के संदर्भ में कोई एक मत कायम नहीं हो सका है। CHARLEMAGNE के व्यक्तित्व में जर्मन जाति के सभी गुण जैसे साहस, महत्वाकांक्षा, वीरता, अक्कड़ प्रवृत्ति, कठोरता, प्रशासकीय क्षमता, मित्रता के लिए समर्पण, दूरदर्शिता का समावेश रहा था। शारीरिक रूप से भी CHARLEMAGNE का व्यक्तित्व आकर्षक था और प्रभावशाली भी था। CHARLEMAGNE को पुस्तकों के अध्ययन में भी विशेष रुचि रही थी। नेक्स्ट, यहाँ पे यदि हम सत्ता के समीकरण के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक के संदर्भ में सत्ता के समीकरण की जब हम चर्चा करते हैं तो पिपिन के द्वारा अपने राज्यकाल में ही उसने अपने राज्य का विभाजन अपने दो पुत्रों CHARLEMAGNE और कार्लोमन के मध्य कर दिया था। किंतु 771 ईस्वी में कार्लोमन की मृत्यु हो गई थी तथा उसकी पत्नी और पुत्र ने भागकर लोम्बार्डी के डेसिडेरियस के दरबार में शरण ली थी, जिससे CHARLEMAGNE के राज्यरोहण का मार्ग प्रशस्त हो गया था। यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे यदि बात की जाए पोप लियो तृतीय के संदर्भ में तो हम यह देखते हैं कि CHARLEMAGNE के राज्यरोहण में पोप लियो तृतीय की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण रही थी। जब असंतुष्ट नागरिकों के द्वारा 25 अप्रैल 799 ईस्वी में लियो तृतीय पर हमला किया गया था, तब लियो ने स्पोलेटो से भागकर वेस्टफेलिया में शरण ली थी, जहाँ शार्लेमा के साथ उसकी मुलाकात हुई। शार्लेमा ने उसकी सहायता की और उसे सुरक्षित अपने साथ रोम ले गया तथा उसको निर्दोष घोषित करते हुए फिर से पोप की गद्दी पर बैठा दिया था। 25 दिसंबर 800 ईस्वी की घटना के विषय में यदि हम बात करें तो हम यह देखते हैं कि शार्लेमा के राज्यरोहण की घटना 25 दिसंबर 800 ईस्वी को सेंट पीटर्स के चर्च में रोम में घटित हुई थी, जहाँ शार्लेमा प्रार्थना करने के लिए गया हुआ था। जिस समय वह घुटनों को टेक कर प्रार्थना कर रहा था, उसी समय पोप लियो तृतीय ने उसके सिर पर जवाहरात जड़े राजमुकुट को रख दिया था और पवित्र शब्दों में उसके राज्याभिषेक की घोषणा की थी। उस समय पोप लियो के कार्यवाही का गिरजाघर में उपस्थित लोगों के द्वारा पवित्र शब्दों को दोहराकर इस घटना का समर्थन किया गया था। इतिहासकार ओमान के अनुसार इस घटना से मध्यकालीन यूरोप में एक नए युग का प्रारंभ हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम ईसाई धर्म के संदर्भ में बात करें, शार्लेमा रोम में ईसाई धर्म के संरक्षक के रूप में अपनी पहचान कायम करने में सफल हो सका था। वास्तव में उसने सेंट ऑगस्टीन की पुस्तक सिटी ऑफ गॉड में विशेष रुचि प्रदर्शित की थी तथा इसी से प्रभावित होकर उसने अनेक गिरजाघरों का निर्माण करवाया था, जिसमें राजधानी एकेन में बनाया गया गिरजाघर काफी महत्वपूर्ण है, जिससे पश्चिम के नागरिकों के मध्य उसकी लोकप्रियता बहुत अधिक बढ़ गई थी, जिससे उसके राज्याभिषेक का मार्ग प्रशस्त हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम रानी इरेने के व्यवहार के संदर्भ में बात करें तो हमें यह जानकारी मिलती है कि शार्लेमा के राज्याभिषेक के लिए रानी इरेने का व्यवहार भी एक महत्वपूर्ण परिस्थिति बन करके हमारे समक्ष उभर करके आता है। इरेने के धार्मिक रीति रिवाजों को लेकर कट्टरता तथा खराब व्यवहार से रोम का पोप बैजेंटाइन साम्राज्य से नाराज हो गया था। पोप की कठिनाइयों के संदर्भ में यदि बात की जाए, इतिहासकार शार्लेमा के राज्यारोहण के लिए पोप की राजनीतिक कठिनाइयों को भी एक प्रमुख परिस्थिति मानते हैं, क्योंकि वह लोम्बार्डी की शत्रुता से भयभीत तो था ही, साथ ही साथ उसे यह चिंता भी सता रही थी कि कहीं रोमन लोगों के द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को पोप का पद नहीं दिया जाए। नेक्स्ट यहाँ पे यदि पोप को समर्थन के संदर्भ में बात की जाए, अधिकांश इतिहासकारों का यह मत है कि शार्लेमा का राज्याभिषेक के लिए पोप के प्रति शार्लेमा का समर्थन बहुत अधिक महत्वपूर्ण रहा है। सर्वप्रथम 26 दिसंबर 795 ईस्वी को शार्लेमा ने लियो तृतीय को पोप के पद पर बैठाया था तथा जब 25 अप्रैल 799 ईस्वी को जनता के द्वारा विरोध करने पर लियो तृतीय स्पालेटो भाग कर आया तथा वहाँ से वेस्टफेलिया में शालेमा के समक्ष उपस्थित हुआ तो शालेमा उसे अपने साथ 14 नवंबर 800 ईस्वी को रोम ले गया और वहाँ एक धर्म सभा के द्वारा उसे निर्दोष घोषित करते हुए फ़र्स्ट दिसंबर 800 ईस्वी को फ्रैंको और रोमनों की एक सभा आयोजित कर उसे फिर से रोम का पोप नियुक्त कर दिया था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम बात करें पोप और शालेमा की मित्रता के संदर्भ में तो हम यह देखते हैं कि शालेमा के राज्याभिषेक के लिए ये कहा जा सकता है कि पोप और शालेमा की मित्रता एक बहुत बड़ा कारण रहा था। शालेमा ने पोप तृतीय की उस समय सहायता की थी जब वह एक निर्वासित जीवन जीने के लिए बाध्य हो गया था, जिससे इन दोनों के मध्य मित्रता कायम हो गई थी। रानी इरेने की मृत्यु के संदर्भ में यदि हम बात करें तो हम यह देखते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक के संदर्भ में हमें रानी इरेने की मृत्यु का भी यहाँ पे उल्लेख करना होगा। शालिमा के द्वारा पश्चिम में अपने प्रभाव को स्थापित करने के लिए ही इरेने से विवाह का निर्णय लिया गया था, लेकिन इरेने के अचानक मौत हो जाने के कारण पश्चिम में अपने आप को स्थापित करने के लिए शालिमा के समक्ष राज्याभिषेक ही एकमात्र विकल्प बच गया था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम एल्क्वीन के संदर्भ में बात करें, शालेमा के राज्याभिषेक के लिए कुछ इतिहासकार उसके मित्र अल्क्वीन के धार्मिक ग्रंथ को भी एक महत्वपूर्ण आधार मानते हैं, जिस पर एड स्प्लेंडोरेम इम्पेरियलिस पोटेंटाइस लिखित था, जिसका तात्पर्य था कि शालेमा संप्रभु है। वास्तव में अपने मित्र के इसी विश्वास से शालेमा के राज्याभिषेक का मार्ग प्रशस्त हो गया था। शालेमा की साम्राज्यवादी विचारधारा के संदर्भ में यदि हम बात करें तो हम यह देखते हैं कि इतिहासकार यह तर्क देते हैं कि शालेमा के राज्याभिषेक की पृष्ठभूमि में उसकी साम्राज्यवादी विचारधारा रही थी। वह समस्त यूरोप को अपने साम्राज्य में शामिल करना चाहता था और उसकी इसी विचारधारा ने उसके राज्यरोहण की मार्ग को प्रशस्त कर दिया था। यदि हम राज्याभिषेक के महत्व के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि मध्यकालीन यूरोपीय इतिहास के लिए ये कहा जा सकता है कि शालिमा का राज्याभिषेक एक अत्यधिक महत्वपूर्ण घटनाक्रम रहा है तथा इस घटना के महत्व के संदर्भ में हम इसे निम्नवत तरीके से चर्चा कर सकते हैं।
यहाँ पे यदि हम बात करें पोप की शक्ति में वृद्धि के संदर्भ में तो हम यह देखते हैं कि शारलेमा के राज्याभिषेक ने पोप की शक्ति में एक नई परिभाषा का समावेश कर दिया था, जिसका वर्णन करते हुए इतिहासकार ओमान ने कहा है कि शालिमा को मुकुट देकर पोप ने इतना अधिकार तो अवश्य ही पा लिया था कि अब मुकुट को देने और लेने का अधिकार पोप को ही है। नेक्स्ट यहाँ पे यदि जर्मनी के लिए किस प्रकार से महत्वपूर्ण रहा था, यदि इसकी हम बात करें तो शालिमा का राज्याभिषेक जर्मनी के लिए भी महत्वपूर्ण रहा था, क्योंकि शालिमा के नेतृत्व में फ्रैंक राज्य विश्व के इतिहास में पवित्र रोमन साम्राज्य के रूप में एक हज़ार वर्षों के लिए स्थापित हो सका था। धर्म पुरुष की अवधारणा भी हम कह सकते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक के पश्चात स्थापित हो सका था। शालिमा के राज्याभिषेक ने शालिमा को एक धर्म पुरुष के अवधारणा से जोड़ दिया था, जिसके कारण शालिमा के धार्मिक अधिकार को वैधता प्राप्त हो गई थी, जिसके कारण वह पोप के भांति ही धार्मिक कार्यों को करने लगा था। आगे यहाँ पे यदि हम और अधिक बात करें राज्याभिषेक के महत्व के संदर्भ में तो हम ये कह सकते हैं कि शक्तिशाली चर्च की स्थापना ये भी राज्याभिषेक के पश्चात संभव हो पाया था। शालमे के राज्याभिषेक ने भविष्य में चर्च के शक्तिशाली होने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिसका प्रमाण हमें ग्रेगोरी सप्तम और इनोसेंट तृतीय द्वारा गठित शक्तिशाली चर्च से मिलता है। चर्च से संबंधित अधिकार के विषय में यदि बात की जाए तो हम यह देखते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक ने चर्च से संबंधित महत्वपूर्ण अधिकार उसे प्रदान कर दिया था, जिससे चर्च के संगठन, शिक्षा रीति रिवाज, संपत्ति, शिष्टाचार, इन सभी विषयों पर कानून बनाने का अधिकार उसे प्राप्त हो गया था। इसी के साथ चर्च के कर्मचारियों की नियुक्ति और धर्म सभाओं के अध्यक्षता का अधिकार भी उसे प्राप्त हो गया था। वास्तव में इस राज्याभिषेक के बाद चर्च, पोप और पुजारी सभी उस पर निर्भर हो गए थे। यहाँ पे यदि और अधिक बात की जाए राज्याभिषेक के महत्व के संदर्भ में तो ये कहा जा सकता है कि आधुनिक इतिहास का प्रारंभ इसके पश्चात हो सका था। शालिमा के राज्याभिषेक ने आधुनिक इतिहास के प्रारंभ की नींव रखी थी। जैसा कि इतिहासकार विस्काउंट ब्राइस ने कहा है कि आधुनिक इतिहास के अधिकांश विशेषताओं का जन्म इस राज्याभिषेक के साथ हुआ था।
आगे यहाँ पे यदि और हम बात करें राज्याभिषेक के महत्व के संदर्भ में तो यहाँ पे शालिमा के राज्याभिषेक से हम यह देखते हैं कि फ्रैंक, जर्मन और ईसाई इन तीनों का मिलन हुआ था, इसलिए भी राज्याभिषेक का राजनीतिक महत्व बहुत अधिक बढ़ गया था। सामंतों के प्रभाव के संदर्भ में यदि बात की जाए, शालिमा के राज्याभिषेक ने एक ओर जहाँ चर्च के महत्व को स्थापित किया था, वहीं दूसरी ओर सामंतों के राजनीतिक प्रभाव भी बहुत अधिक बढ़ा दी थी, जो कि कालांतर में साम्राज्य के लिए हानिकारक साबित हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि बैजेंटाइन साम्राज्य के विषय में बात की जाए, शालिमा के राज्याभिषेक के तत्कालीन प्रभाव के रूप में हम कह सकते हैं कि बैजेंटाइन साम्राज्य से संबंध तनावपूर्ण हो गया था तथा इसका प्रभाव पूर्वी साम्राज्य से समझौते पर भी पड़ा था। राज्याभिषेक के महत्व के संदर्भ में यदि और अधिक बात की जाए तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि आधुनिक विश्व का नवनिर्माण इसके पश्चात संभव हो पाया था। शालिमा के राज्याभिषेक ने नवीन विचारों और सिद्धांतों को प्रमुखता दी थी, जिससे आधुनिक विश्व के नवनिर्माण का मार्ग प्रशस्त हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम राजा के निर्वाचन के संदर्भ में बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक ने राजपद के निर्वाचन पद्धति, जिसमें राजा निर्वाचन के बल पर चुना जाता था, जिसका उदाहरण शालिमा स्वयं रहा है, में परिवर्तन कर राजपद को ईश्वर और जनता दोनों से समर्थित पद बना दिया था। सीजर और पोप के संदर्भ में यदि बात की जाए तो हम यह देखते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक ने राजनीतिक इतिहास में एक ऐसे राजा की भूमिका रची थी जिसमें वह ईश्वर और जनता दोनों के समर्थन को हासिल करता था। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि राजा सीजर और पोप दोनों ही बन गया था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि ईसाई धर्म के संदर्भ में यदि बात की जाए तो यहाँ पे ये देखा जा सकता है कि शालिमा के राज्याभिषेक ने ईसाई धर्म को आधार बनाकर ईसाई जगत को एक साथ ला खड़ा किया था, जिससे ईसाई धर्म को एक व्यापक आधार मिला था। शालिमा के राज्याभिषेक ने पश्चिमी यूरोपीय सभ्यता के विकास के मार्ग को प्रशस्त करने का काम किया था और पश्चिमी यूरोपीय सभ्यता का महत्व भी बढ़ा दिया था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि नवीन और उत्कृष्ट संस्कृति के संदर्भ में बात की जाए तो हम यह देखते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इससे रोमन और बर्बरों के मध्य आपसी मेलजोल बढ़ा था और जिससे एक नवीन और उत्कृष्ट संस्कृति का उदय हुआ था।
आगे यहाँ पे यदि हम राज्याभिषेक के महत्व के विषय में और अधिक बात करें तो यहाँ पे ये कहा जा सकता है कि एक प्रशासनिक प्रणाली की स्थापना भी संभव हो पाई थी। शालिमा के राज्याभिषेक ने रोम साम्राज्य जो शत्रुओं के आक्रमण से पूरी तरह से अव्यवस्थित हो चुका था, को एक सुदृढ़ प्रशासनिक व्यवस्था उपलब्ध कराने का कार्य किया था। इटली पर शासन के संदर्भ में यदि बात की जाए, शालिमा के राज्याभिषेक ने जर्मनी की शासन व्यवस्था और शासक वर्ग में यह विश्वास कायम कर दिया था कि उनके द्वारा इटली पर शासन किया जाना आवश्यक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि राज्याभिषेक के कारण दो साम्राज्य का सामंजस्य भी हमें देखने को मिलता है। शालिमा के राज्याभिषेक ने पूर्वी तथा पश्चिमी साम्राज्य के मध्य सामंजस्य को स्थापित किया था और इससे एक नए ऐतिहासिक समीकरण का प्रादुर्भाव हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम राज्याभिषेक के महत्व के विषय में और अधिक बात करें तो हम यह देखते हैं कि शालिमा का राज्याभिषेक इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि उसके द्वारा जिस वैज्ञानिक और उत्कृष्ट शासन व्यवस्था का परिचय दिया गया था, उसे मध्यकालीन यूरोपीय देशों ने भविष्य में अपने शासन व्यवस्था में प्राथमिकता दी थी। नेक्स्ट यहाँ पे यदि पवित्र रोमन साम्राज्य के संदर्भ में बात की जाए, शालिमा के राज्याभिषेक से एक हजार वर्षों तक शासन करने वाले पवित्र रोमन साम्राज्य की स्थापना संभव हो पाई थी। इसके पश्चात ये भी कहा जा सकता है कि शालिमा के राज्याभिषेक के कारण बर्बरता और हिंसा का जो एक युग था उसका भी अंत हुआ था। शालिमा के राज्याभिषेक के परिणाम स्वरूप हिंसा और बर्बरता का राजनीतिक परिदृश्य सुरक्षा, सभ्यता, विकास और शांति के परिदृश्य में बदल गया था। पूरब और पश्चिम राज्यों के मध्य जो खाई थी, यदि इसके विषय में बात करें तो कुछ इतिहासकारों का यह मत है कि शालिमा के राज्याभिषेक ने पूरब और पश्चिम के राज्य के मध्य एक खाई का निर्माण कर दिया था। चर्च और राज्य के मध्य संघर्ष की यदि बात की जाए, शालिमा के राज्याभिषेक ने भविष्य में चर्च और राज्य के मध्य वर्चस्व के लिए संघर्ष का बीजारोपण कर दिया था तथा जिसके कारण बाद में पोप और राजा अपने अपने अधिकारों की व्याख्या के लिए और वर्चस्व के लिए आपस में संघर्षरत हो गए थे। नेक्स्ट यहाँ पे यदि राष्ट्रीय पोशाक के संदर्भ में बात की जाए तो हम ये कह सकते हैं कि शालिमा के राज्याभिषेक ने राजघराने के राजसी पहनावे और रहन सहन में काफी परिवर्तन ला दिया था। शालिमा के द्वारा जिन वस्तुओं का प्रयोग किया गया उनमें कसीदे और कढ़ाई वाले वस्त्र तथा सोने के बक्कल, जवाहरात से सुसज्जित जूते तथा सोने और हीरे से सुसज्जित मुकुट शामिल रहे थे।
इसी के साथ मैं अपने आज के इस चर्चा को यहीं पर विराम देती हूँ। CHARLEMAGNE से संबंधित अगले वीडियो में मैं CHARLEMAGNE के राज्याभिषेक की वैधता तथा आलोचना पर प्रकाश डालूँगी तथा इस पर भी चर्चा करूँगी कि क्या CHARLEMAGNE का राज्याभिषेक पूर्व निर्धारित रहा था। इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को यहीं पे विराम देती हूँ। Thank you, stay connected.